हेलो फ्रेंड्स, आज हम Gautam Buddha के बारे में दस लाइनें जानेंगे Hindi में। तो चलो शुरू करते हैं। वन, Gautam Buddha का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिलवस्तु के लुम्बिनी में हुआ था, जो नेपाल में स्थित है। टू, Gautam Buddha के माता का नाम माया देवी तथा पिता का नाम शुद्धोधन था। थ्री, Gautam Buddha के जन्म के सात दिन बाद ही इनकी माता की मृत्यु हो गई थी। फोर, Gautam Buddha का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। फाइव, सिद्धार्थ ने अपनी शिक्षा गुरु विश्वामित्र से पूरी की। सिक्स, Gautam Buddha का विवाह उनके पिता ने यशोधरा नामक सुंदर कन्या से कर दिया था और यशोधरा को एक पुत्र हुआ जिसका नाम राहुल रखा गया था। सेवन, Gautam Buddha जिसका मन कभी भी गृहस्थी में नहीं लगा और एक दिन रात के समय वो बिना किसी को बताए वन में चले गए। एट, वन में जाने के बाद उन्होंने तपस्या करनी शुरू की और एक दिन उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई और वो सिद्धार्थ से महात्मा Gautam Buddha बन गए। नाइन, Gautam Buddha ने जिस बट वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त किया था उसे बौद्ध वृक्ष कहा जाता है। टेन, Gautam Buddha की मृत्यु बयासी वर्ष की उम्र में वर्तमान उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में हुई थी। धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Take care, bye bye.